अब बात करते हैं रीवा जिले के गुढ़ विधानसभा सीट की। गुढ़ विधानसभा सीट से भाजपा प्रत्याशी नागेंद्र सिंह ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी कपिध्वज सिंह को हराकर जीत हासिल की है। कांग्रेस से कपिध्वज सिंह प्रत्याशी थे। कांग्रेस प्रत्याशी कपिध्वज सिंह से चौबीस सौ तिरानवे वोटों से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी नागेंद्र सिंह ने जीत हासिल की है। नागेंद्र सिंह को कुल मत अड़सठ हजार सात सौ पचहत्तर मिले तो वहीं कपिध्वज सिंह को छाछठ हजार दो सौ बाईस मत प्राप्त हुए। नागेंद्र सिंह भारतीय जनता पार्टी के टिकट से 2018 से अभी तक विधायक हैं और अब फिर से एक बार विधायक का चुनाव वह जीत चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी ने फिर एक बार नागेंद्र सिंह पर भरोसा जताया था और उन्हें टिकट दिया था गुढ़ विधानसभा सीट से, और नागेंद्र सिंह एक बार फिर से उस भरोसे को कायम रखते हुए जीत हासिल किए हैं। चौबीस सौ तिरानवे वोटों से कपिध्वज सिंह से जीत हासिल किए हैं। एक नज़र बात कर लेते हैं गुढ़ विधानसभा सीट के सभी प्रत्याशियों की कि किसे कितने मत प्राप्त हुए हैं। बात भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी नागेंद्र सिंह से करते हैं। नागेंद्र सिंह को अड़सठ हजार सात सौ पंद्रह मत प्राप्त हुए। चौबीस सौ तिरानवे मत से नागेंद्र सिंह जीत हासिल किए हैं। कांग्रेस के प्रत्याशी कपिध्वज सिंह भैया साहेब को छाछठ हजार दो सौ बाईस मत प्राप्त हुए। चौबीस सौ तिरानवे वोट से हार का सामना करना पड़ा है कपिध्वज सिंह को। तो वहीं बहुजन समाज पार्टी की प्रत्याशी सरोज राविंद कोल को अठारह हजार तीन सौ अड़तालीस कुल मत प्राप्त हुए हैं। पचास हजार तीन सौ सड़सठ वोट से हार का सामना करना पड़ा है भारत बहुजन समाज पार्टी की प्रत्याशी को भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी नागेंद्र सिंह से। वहीं आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी प्रखर प्रताप सिंह, प्रखर प्रताप सिंह को बाईस सौ तेरह मत प्राप्त हुए हैं। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया से लालमणि त्रिपाठी को पंद्रह सौ सोलह मत प्राप्त हुए हैं। समाजवादी पार्टी से अमरेश पटेल को तेरह सौ सैंतीस मत प्राप्त हुए हैं।
रन्नूलाल साकेत को, जो कि निर्दलीय प्रत्याशी हैं, बारह सौ संतानवे मत प्राप्त हुए हैं। निर्दलीय प्रत्याशी ब्रिजेंद्र मिश्रा को नौ सौ उनचालीस मत प्राप्त हुए हैं। निर्दलीय प्रत्याशी राकेश कुमार पांडे को 878 मत प्राप्त हुए हैं। तो वहीं राम जियामन गुप्ता निर्दलीय प्रत्याशी हैं 712 मत प्राप्त हुए हैं। जन अधिकार पार्टी से एडवोकेट अमरजीत कुशवाहा को तीन सौ तिहत्तर मत मात्र प्राप्त हुए। निर्दलीय प्रत्याशी दयाशंकर पांडे को तीन सौ चौवन मत प्राप्त हुए हैं। तो भारतीय शक्ति चेतना पार्टी से धीरेन्द्र सिंह पटेल को 328 मत प्राप्त हुए हैं। ललन प्रसाद साकेत जो कि निर्दलीय प्रत्याशी हैं, इन्हें दो सौ तिहत्तर मत प्राप्त हुए हैं। वहीं निर्दलीय प्रत्याशी धीरेन्द्र को 260 मत प्राप्त हुए हैं। जनसेवा ड्राइवर पार्टी से विजय मिश्रा दो सौ चौवन मत प्राप्त हुए हैं। राष्ट्रवादी भारत पार्टी से शिव मोहन शर्मा को दो सौ इक्यावन मत प्राप्त हुए हैं। निर्दलीय प्रत्याशी रामनिवास विश्वकर्मा को एक सौ सैंतीस मत प्राप्त हुए। नोटा पर 290 मत पड़े हैं। बता दें कि जब आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी प्रखर प्रताप सिंह मैदान में आए, तब यह माना जा रहा था कि गुढ़ से त्रिकोणीय मुकाबला रहेगा, लेकिन जब मतदान हुआ तो यह आंकड़े लगाए जाने लगे कि अब कांग्रेस और बीजेपी के बीच में कड़ी टक्कर रहेगी। इस बार ज़्यादातर जो अनुमान लगाए जा रहे थे वह यह अनुमान लगाए जा रहे थे कि 2018 के मुकाबले इस बार कपिध्वज सिंह चुनाव निकाल सकते हैं, लेकिन जनता ने एक बार फिर से नागेंद्र सिंह पर भरोसा जताया है और 2400 मतों से उन्हें जीत हासिल करवा दिया है। जैसे ही रिजल्ट सुनने को मिले, भारतीय जनता पार्टी के जो समर्थक थे उनमें खुशी की लहर देखी गई। समर्थकों के द्वारा आतिशबाजी करते हुए दिखाई दिए जो समर्थक थे नागेंद्र सिंह के। गुढ़ विधानसभा सीट से एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के विधायक चुने गए हैं। बात करते हैं त्योंथर विधानसभा सीट की।